कि ऑधियर करते हैं देखिए सारे स्टूडेंट के लिए जो भी के फिर्क रेलेवे के श्टूडेंट ईुनके लिए और अवस्य शूचना है आपकी सारी माउं को रखा गया है हम आपकी सारी दुबिधाओं को क्लियर करते हैं देखिए 28 जनवर को किसी भी तरह के किसी भी प्रोटेश्ट में आप हिस्सा लौगे यह आपके लिए गलत सावित हो जाएगा हम आपकी सारी समस्याओं को एक एक करके सिलसिलेवार तरीके से बताते हैं देखिए अभी एक करेंगे यूनीक नंबर जो दिया जाएं अर्था साड़े तीन लाख और लड़कों को जोड़ा जाएगा एंटीपी सी वालों की समस्या खतम गुरूप डी वालों की जो समस्या थी उनके लेसी बीटी टू को जो अचानक जोड़ा गया था उस पर भी वह सहमत हो इसे भी ह जूज रही थी उसको इतने बड़े एकजाम को कंड़क्ट कराने के लिए कोई कंपनी जल्दी नहीं मिल रही थी लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि ये राज्यों में हो रहे हैं चुनाओ के मत्य नजर ऐसा डिसीजन लिया है ये गलत है देखिए ये किसी टीचर यारी ब्रॉपी से हटाए जागा ये रेल मंतरी का डिसीजन है और इसमें पिये मों में नुय करती लेकिन उसकी उपर लेड़ी को हर हाल में मनना है इसलिए आपकी हर मान को मांन लिया हैं आप किसी भी तरह का कल कोई प्रोटेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि जब आप प्रोटेस्ट करेंगे, तो उसके बीच में कोई दूसरा आदमी भी आके वालेंस कर देगा, आरा में जो ट्रेन जला दी गई, या कि गया में ट्रेन जला गई, क्या विद्याप्थी कह सकता है कि उसके आर्में किसी दूसरे ने नहीं किया हो, क्या रहे का कोई भी भुखते में स्टूडेट, आपके लिए हम खड़े हैं आपकी हर मांगों को हम सुरू से ही उठाते हैं, लेकिन जब हम वहां जाते हैं, मंतराले में बात करने के लिए, या बोर्ड आफिस में बात करने क किसी और फेक नीज अफवाहों पर ध्याम नहीं दीजे, कुछ भी कुछ भी यूटूब वाले हैं, कुछ भी लिख देते हैं, ऐसे चीजों से आप बचिए, किसी भी डिश्टिक का कोई भी लड़का कल कोई भी प्रोटेस्ट या वैलेंस नहीं करेगा, हम कोई भी आप कल कोई प्रोटेस्ट नहीं करेंगे, आपकी मांगों को माना जा चुका है, हम बता रहे हैं कि इसमें PMO ने इस बात को माना है, न कि RRB, RRB अगर बोलती तो हम भी कहते हैं, यहां आप 100% भरोसा नहीं कर सकते, इसलिए कल कोई भी प्रोटेस्ट नहीं होना चाहिए, क कोई भी बंदोल नहीं, आप अराम से पढ़ाई कीजिएगा, और भी कुछ बातों कहेंगे, देखिए, और स्टूडेंट जो कोचिन के पास आए हैं, या जो कहना है भाई, देखिए स्टूडेंट आप सबने बहुत साथ दिया, हम लोग ने भी आपका साथ दिया, आपने खुद कराए कि हर टीचर को वो अपने बातों को कहने देने, अच्छुली उन लोगों ने गलत न्यूज देखा है, जिस आधार को उन्हों ने पताए गया है, बाद में अभी कोचिंग एसोसियेशन के पूरी टीम गई थी, उन्होंने लीगल दिखाया, तो उन लोगों न कि अपसे बड़ी जिम्यदारी कि 28 तारी को कुछ नहीं होना चीज़, क्योंकि अगर 28 को कुछ होगा तो फिर हम को जवाब देना ही नहीं बन पाएगा, क्योंकि आपकी हर बातों को माल लिए गया, हमारी गिरफ तारी या किसी टीचर की घिरफ तारी होगी की optic होगी की नह मम्मी को समझाने में परिशान होगे एक बताइए हम लोग की फैमिली के उपर क्या बुजरता होगा आप समझे इस चीज को हम इसलिए हर स्टूडेंट को हम हाथ जोड़ते हैं बाबु हम ठीक हैं फिलहाल अगर पुलिस कुछ भी कर रहा ही करती है हमारे उपर हम आपको बता रहे हैं उनलों के पास जैसा डिसीजन होगा हम आपको बताएंगे और हाँ यह बात हम हमेशा करते हैं कि जो रेलवे बोर्ड बनाए गया वह एलेक्शन से मोटिवेटेड नहीं है यह पीमों के इंटर्वेर के बाद इसे बनाए गया हम आप सारे स्टूडेंट जो हमारे स इसका नाम की आप बता हुआ कि विद्यार्थी का इसू रहे का नाम नहीं नहीं हो गा कोई भी पूजा करियेगा सबसे पहले वहीं से सुरुबात होती है कशमीर से कन्या कुमारी तक हर स्ट्वूडेंट के उनकी सब्सक्राइब हम साथ रहते तो हमारे लिए कड़े रहें हम बाजी लगा देंगे अपनी जान की जब जब बात आएगी हिंदुस्तान की, तो कल बात हिंदुस्तान की है, हाट जोडते हैं, कल कोई लड़का प्रोटेस्ट में भाग न ले, प्रीज कहते हैं, और हर टीचर से कहते हैं, आप जहां भी हैं, कस्मीर से कन्या कुमारी तक ह हर टीचर अपने स्टूडेंट को समझाए कि कल किसी भी तरह का प्रोटेश्ट नहीं हो वरना स्टूडेंट के आड़ में कुछ उपद्रवी लोग आके तोड़ फोड मचा देंगे और बदनाम होंगे स्टूडेंट और हम लोग कहलेंगे सिच्छा माफिया जो गड़ीब बच्चे हैं उनको हम आज भी फिरी में पढ़ाते हैं विखलान बच्चों से हम फीस नहीं दिया हैं लेकिन फिर भी हम लोग को माफिया कहलता है और कल को अगर कोई प्रोटेश्ट में कुछ हो गया तो हम लोग को ताल नहीं है आपके 28 जनवरी का प्रोटेस्ट किसी भी स्टूडेंट या टीचर का नहीं है बस हम बता दिया आपको पढ़ाई कीजिए और आपका जो रेलवेड बोर्ट ही है वो डिसीजन लेगी क्योंकि इसमें पीमो रेल मंत्री और प्रधान मंत्री भी इन्वाल्व है जो ग करहा दो किसा दिस आपका जो रिक स्ट्रा लाम उलिए भी रिस terrace भी सिस्टा那 दो ठाइच एजया ये जो किसी रिईставत किहा वो अदोफ आपका अूसogen